हेलो हाय नमस्ते welcome back to my channel beauty fashion and care. मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त निशी और एक बार फिर से आपके लिए लेके आई हूं एक न्यू वीडियो। आज की मेरी वीडियो है वो है Mamaearth products की वीडियो, जो कि आज मैं Mamaearth के प्रोडक्ट्स आपको दिखाने वाली हूँ, शेयर करने वाली हूँ कि मैंने Mamaearth से कौन से प्रोडक्ट मंगाए हैं। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें एंड शेयर करें। So guys let's start the video. Video start करते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ Mamaearth के प्रोडक्ट्स। फर्स्टली मैं आपको दिखाती हूँ, तो इसको ओपन करते हैं हम बॉक्स को। Mamaearth के जो प्रोडक्ट्स होते हैं काफ़ी अच्छी पैकिंग्स के साथ आते हैं, जिससे कि प्रोडक्ट्स ख़राब ना हो, पैकिंग बहुत अच्छी होती है। एंड एक बॉक्स में वो दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स नहीं शेयर करते हैं, जिससे कि बहुत ज़्यादा हैवी ना रहे। तो मैंने मंगाए हैं onion shampoo, जो कि मैंने टू बोटल्स मंगाई थी। देखिए two bottles of onion shampoo मंगाई है मैंने Mamaearth की, जो कि ऑफर चल रहा था। तो मैंने one by buy one and get one free में मंगाई है, इनके एक साथ दो बोटल्स। आप जब भी Mamaearth के प्रोडक्ट्स मंगाएं तो वेनसडे को स्पेशली एक डील्स निकलती है, हमेशा ऑफर्स रहते हैं, तो आप हमेशा वेनसडे में चेकआउट करते रहें। Mamaearth अलग अलग ऑफर्स देते रहते हैं जो कि काफ़ी अच्छे होते हैं। नेक्स्ट जो मेरे परचेस है वो ये है onion hair oil and Mamaearth का rice sleeping face mask. ये काफ़ी अच्छा फेस मास्क है जो मैं सेकंड टाइम मंगा रही हूँ। एक बारी मैं एक, एक पैक ख़त्म भी कर चुकी हूँ। And second one onion hair oil, onion hair oil and onion shampoo तो मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। और इसके जो मैंने हेयर फेस सीरम थे वो भी आपको दिखा चुकी हूँ। इसकी मेरी एक वीडियो बनी हुई है फेस सीरम की, एंटी एजिंग वाली, आप एक बार उससे चेकआउट कर सकते हैं। जो कि ये दो आ, सीरम थे, एक स्किन पल फेस सीरम था, एक स्किन illuminate face serum था। इसकी वीडियो आप जाके देख सकते हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। काफ़ी अच्छे सीरम्स हैं एंड इसका डिस्क्रिप्शन भी आपको मिल जाएगा। एंड इसके साथ साथ मैंने लोरियल के एंटी एजिंग क्रीम्स का भी डिस्क्रिप्शन दिया था, तो आप उस वीडियो में एक बार चेक कर सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं इन प्रोडक्ट्स की। सबसे पहले हम बात करते हैं onion shampoo की। आ, काफ़ी अच्छा शैम्पू है ये, एंड because ये मेरे को काफ़ी बेनिफिशियल डील रही है क्योंकि वन के एक के साथ एक फ्री मिला है मुझे। एंड Mamaearth के ये दो प्रोडक्ट मैंने मंगाए हैं जो कि मुझे ऑफर्स में मिले हैं, जिसमें मेरे को फिफ्टीन या ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल गया था। एंड इससे पहले जो मैंने प्रोडक्ट मंगाए थे उसमें मेरे को फाइव हंड्रेड का कैशबैक मिला था। तो Mamaearth से काफ़ी सारे ऑफर्स मिलते रहते हैं, तो आप जब भी Mamaearth के प्रोडक्ट्स लें तो Mamaearth की ऑफिशियल साइट से ही लें, तो आपको ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा अगर आप नायका से मंगाते हैं या फ्लिपकार्ट या कहीं और से भी मंगाते हैं, आपको मिल जाएँगे। बट जो प्राइस होगा वो आपको ज़्यादा रहेगा, क्योंकि Mamaearth पे जो डील मिलती है वो आपको अदर साइट्स पे नहीं मिल पाएँगी। तो onion shampoo जो है Mamaearth का, वो उसमें अनियन है एंड प्लांट केराटिन है जो कि hair fall को कंट्रोल करता है। एंड ये Mamaearth के प्रोडक्ट्स जो हैं वो पैराबीन फ्री होते हैं, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड होते हैं। और ये ये ऑल हेयर टाइप्स है, ऐसा नहीं है कि आपके ड्राई हेयर है या ऑयली हेयर है आप तभी यूज़ करें, ये ऑल हेयर टाइप्स है, यानी कि आपके dry, normal and oily hair तीनों के लिए ही परफेक्ट है। एंड इसकी जो बोतल है वो है 250 फिफ्टी एम एल की बोतल्स है। एंड इसका जो प्राइस है वो थ्री फोर्टी नाइन है। एंड आपको अलग अलग ऑफर्स में अलग अलग अकॉर्डिंग मिल जाएगा। एंड इसकी जो सबसे अच्छी बात है ये वास्तव में रियली में hair fall को कंट्रोल करता है। अभी हम आ, बात करते हैं कि ये किस किन चीज़ों का दावा करते हैं। ये दावा करते हैं कि सल्फेट फ्री shampoo है एंड जेंटली क्लीन करता है एंड बालों को नरिश करता है, hair fall को रिड्यूस करता है एंड जो रूट्स हैं उन्हें स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। एंड इसमें क्योंकि अनियन है एंड केराटिन है तो ऑफ कोर्स ये हेयर को काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्गनेस देता है एंड hair fall को आ, कम भी करता है, क्योंकि अनियन सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आपको hair fall हो रहा है तो। एंड के जो केराटिन होता है वो प्लांट बेस्ड केराटिन इसमें है। एंड ये केराटिन बालों को क्लीन करता है, स्ट्रॉन्ग बनाता है एंड नरिश करता है एंड काफ़ी सॉफ्ट भी रखता है एंड प्रोटेक्ट करता है और जो रूट्स होती है उन्हें स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। तो तो इनके अकॉर्डिंग ये केराटिन एंड अनियन है तो काफ़ी इसलिए बेनिफिशियल है फॉर हेयर्स। अगर हम इनकी इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं, लेकिन इसके जो की इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं onion, plant keratin and wheat amino acid and soy amino acid. Onion है वो ब्लड सप्लाई करता है हेयर फॉलिकल्स को एंड जिससे कि hair growth होता है वो इंक्रीज होता है और hair fall को प्रिवेंट करता है। एंड अगर बात करें हम प्लांट केराटिन की तो प्लांट केराटिन जो होता है वो 18 टाइप की यानी कि 18 टाइप के अमीनो एसिड्स होते हैं जो कि हाईली प्रोटीन्स होता है। केराटिन एक टाइप का प्रोटीन होता है जो कि मेंटेन करता है मॉइस्चर बैलेंस हेयर में एंड जिससे कि हेयर में मॉइस्चर बैलेंस रहता है तो नेचुरली जो हेयर वो स्मूथ होते हैं, शाइन होते हैं एंड स्ट्रेंथफुल होते हैं, यानी कि जो hair fall है वो प्रिवेंट हो जाता है। एंड जो वीट अमीनो एसिड होता है वो जो उनके स्ट्रेंथ होती है हेयर की, फाइबर्स की, टेंसाइल की, उसको इम्प्रूव करता है एंड हेयर्स में इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करता है, हेयर को जो ब्रेक होने से बचाता है एंड ये जो पॉसिबली रिड्यूस करता है hair fall को एंड जो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है हेयर्स को। अगर आपके हेयर वीक है तो उन्हें स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करता है। एंड फोर्थ जो इसका की इंग्रेडिएंट है वो है soya amino acid. Soya amino acid जो है वो स्ट्रेंथ प्रोवाइड करके मॉइस्चर इम्प्रूव करता है एंड जो हेयर की जो शाइन है उसको भी इम्प्रूव करता है। तो ये हो, बात हो गई हमारे इस शैम्पू के इंग्रेडिएंट की की इंग्रेडिएंट की। अदरवाइज इंग्रेडिएंट तो आपको काफ़ी सारे दिख रहे हैं इसमें, जो कि काफ़ी सारे कुछ ऑर्गेनिक एंड कुछ इनऑर्गेनिक हैं, बट वैसे ये जो है वो केमिकल फ्री है। सो onion shampoo की बात हो गई जो कि मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, तो एक बार आप भी यूज़ करके देखें। और जो लोग onion shampoo पहले से ही यूज़ करते हैं वो एक बार ही मुझे बताएं कौन कौन onion shampoo यूज़ करता है। एंड अगर आप यूज़ करने वाले हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। एंड आपका onion shampoo को लेके या Mamaearth के प्रोडक्ट्स के के साथ आपका एक्सपीरियंस कैसा है वो भी शेयर करें। नेक्स्ट हम बात करते हैं onion hair oil की। onion hair oil है, of course onion hair oil है तो अनियन तो होगा ही, साथ में है इसके रेडेंसिल जो कि हेयर के लिए काफ़ी अच्छा इंग्रेडिएंट है। इसके अलावा इसमें मिनरल ऑयल्स हैं एंड ये सिलिकॉन फ्री है, डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड तो है ही। एंड उसके अलावा ये ऑल हेयर टाइप है। ये जो बोतल है वो 250 ml की बोतल है एंड 250 ml की ये बोतल का जो प्राइस है वो है five nine nine rupees. And इसकी जो टू टू फिफ्टी एम एल की जो बोतल है उसका प्राइस है one five nine and one one fifty M L की जो बोतल है उसका प्राइस है फोर हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़, चार सौ चौदह रुपये। तो आप अपने अकॉर्डिंग चाहे तो छोटी बोतल वन फिफ्टी एम एल वाली बोतल भी मंगा सकते हैं। अगर हम बात करें कि इसके की की इंग्रेडिएंट्स की एंड इंग्रेडिएंट्स की, तो इंग्रेडिएंट्स में काफ़ी सारे हैं। सनफ्लावर ऑयल है एंड उसके अलावा आंवला है, भृंगराज है, गुड़हल है, सीसम ऑयल है, अनियन है, ब्राह्मी है, जोजोबा ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, आलमंड ऑयल है, कैस्टर ऑयल है, नेचुरल विटामिन ई है, अनियन सीड है एंड रेडेंसिल है। तो काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। तो आप चाहें तो अगर आप अनियन ऑयल यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आपको ये पता चल गया कि ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऑयल्स हैं जो वो हमारे लिए काफ़ी अच्छे हैं। तो आप अब घर पे भी खुद ऑयल बना सकते हैं। आप उसके लिए कर सकते हैं कि आप कोई सा भी आपका मनपसंद का ऑयल लें, चाहे तो नारियल तेल भी ले सकते हैं, सरसों का तेल ले सकते हैं और एंड आप उसको हीट अप करें एंड उसमें अनियन डालें एंड जब वो थोड़ा अच्छे से हो जाए, उसमें अच्छे से लाल हो जाए, देन आप गैस बंद कर दीजिए एंड उसको स्टोर करके रखिए, वो आपका घर का ऑयल हो जाएगा। एंड उसके बाद ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स में दिख रहे हैं जो जो आपके पास अवेलेबल है, olive oil, vitamin E and almond oil है, कैस्टर ऑयल है, आप उसमें मिला के यूज कर सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं कि आप यही मंगाएं। मैं भी काफ़ी सारे अलग अलग, जैसे मैं onion oil है, इसको भी मंगाती हूँ, लेकिन हाँ मैं उसमें थोड़ा सा ऑलिव ऑयल भी मिला लेती हूँ, कभी कभी आलमंड ऑयल मिला लेती हूँ, कभी कैस्टर ऑयल, कभी विटामिन ई। ऑलवेज एक जैसा ऑयल नहीं यूज़ करना चाहिए, आप उसमें थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ मिक्स करते रहें तो वो आपके हेयर्स के लिए अच्छा रहता है। उन्हें जब आप खुद भी खाना खाते हैं, आप अपने आप को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं, तो आप एक जैसा खाएँगे तो क्या आपकी बॉडी को वो फिट रहेगा या फिर आपकी बॉडी को नरिश करेगा? नहीं करेगा ना। तो उसी तरीके से आपके हेयर्स के लिए भी जो नरिशमेंट होता है वो ऑयल होता है। तो आप इसके साथ भी थोड़ा थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट भी जो है चीज़ें यूज़ किया कीजिए। कभी हमेशा ऑयल नहीं यूज़ करना करें अगर आपके पास टाइम है, अगर आपकी वीक ऑफ है या आपके हॉलीडेज हैं या आप घर पे ही हैं, तो उसके अलावा आप कभी दही यूज़ करें, उसके अलावा या कुछ और भी चीज़ें हैं। अगर आपको ऐसे टिप्स चाहिए तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मैं hair oil hair oil से रिलेटेड एंड hair fall से रिलेटेड भी एक वीडियो आपके लिए बना दूंगी अगर आप चाहते हैं तो। तो उसके अभी हम थोड़ा सा अपने टॉपिक से हट रहे हैं, तो वापस से टॉपिक पे ही आ जाते हैं। तो ये जो ऑयल है onion hair oil, तो वो दावा करते हैं कि ये हेयर को बूस्ट करता है, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, शाइन देता है एंड स्कैल्प को नरिश करता है। एंड डेफिनेटली ये करता है अगर आप इसे प्रॉपरली अच्छे से यूज करते हैं तो। जो onion hair oil है ये बेस्ट hair oil है अभी तक जो मार्केट में मिलते हैं, क्योंकि मुझे ये वास्तव में लगे हैं कि ये अच्छे हैं एंड ये बूस्ट भी करते हैं हेयर को, स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं, स्कैल्प को बैलेंस करते हैं। तो ये उनको की इनके अकॉर्डिंग दावेदारी जो कि का, काफ़ी हद तक सही है। अब हम बात करते हैं इनके की, की इंग्रेडिएंट्स की, जिसमें कि अनियन ऑयल है। एंड अनियन ऑयल जो है, अनियंस क्योंकि फॉलिकल्स को इम्प्रूवमेंट करके हेयर को बैलेंस प्रोवाइड करता है। रेडेंसिल है जो कि एक न्यू इंग्रेडिएंट है जो कि प्लांट बेस्ड है एंड जो कि hair growth को इम्प्रूव करता है। ये रूट्स में और नए सेल्स को पैदा करता है, इसीलिए ये रेडेंसिल बहुत ही बेनिफिशियल है हेयर के लिए। उसके अलावा आलमंड ऑयल है, अनियन ऑयल है एंड बाकी सारे ऑयल है, वो सब तो सबको पता ही होता है कि हेयर्स के लिए अच्छे हैं। तो ये हो गया हमारा onion hair oil. आप onion shampoo and onion hair oil आराम से यूज करिए। इसके साथ साथ कंडीशनर भी यूज करने को बोलते हैं, बट ज़रूरी नहीं आप उसे करें। मैं खुद पैंटीन का हेयर कंडीशनर यूज करती हूँ क्योंकि वो मेरे हेयर्स को सूट करता है। तो आप अपने हेयर्स के अकॉर्डिंग आपको जो सूट करे आप वो लीजिए, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ हर किसी को सूट ही करे। उसके अलावा इन्होंने hair fall रिडक्शन के लिए कुछ टिप्स भी दिए हैं कि आठ कम से कम आठ गिलास पानी पीजिए और स्लीप लीजिए, एट आवर स्लीप। जी हाँ, आठ घंटे की या मतलब छः से आठ घंटे की नींद तो ज़रूरी है ही आपकी पूरी बॉडी के लिए, चाहे वो आपकी स्किन हो, हेयर हो या कुछ भी हो, तो नींद तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा जो डाइट है वो लीजिए, जो कि protein diet and omega three diet है। ऑफ़ कोर्स बालों के लिए प्रोटीन और ओमेगा थ्री तो बहुत ही ज़रूरी है। तो प्रोटीन अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो इजीली आप एग से ले सकते हैं या फिर जो भी चिकन है उससे ले सकते हैं, फ़िश से ले सकते हैं। फ़िश में तो ओमेगा थ्री भी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में होता है। एंड अगर आप वेजिटेरियन है तो आप स्प्राउट्स खाइए, सोयाबीन खाइए, काफ़ी अच्छे प्रोटीन रिच सोर्सेज हैं। तो अभी हम बात तो करते नेक्स्ट ये हो गए हमारे hair fall तो ये हो गए हमारे hair fall reducing product. Next हम बात करते हैं skin care की। तो ये है rice sleeping face mask. तो ये मैंने सेकेंड टाइम मंगाया है। फ़र्स्ट टाइम मैंने जब यूज़ किया मुझे काफ़ी अच्छा लगा, तो इसीलिए अब वो मेरा जो है पैक पूरा ख़त्म हो चुका है। तो ये मैंने सेकेंड टाइम मंगाया है। ये rice sleeping face mask है, इसमें राइस वाटर है एंड नाइसिनामाइड है एंड बी थ्री प्लस है। तो जो राइस वाटर होता है वो स्किन की जो स्किन टोन है उसे इम्प्रूव करता है एंड नाइसिनामाइड जो होता है वो कि हाइपर पिगमेंटेशन को रोकता है एंड स्किन को ब्राइट बनाता है। एंड ये सेल्फ मेड है तो डर्मोलॉजिकली टेस्टेड है एंड इसमें बायो एक्टिव्स भी हैं। तो अगर हम बात करें कि ये क्या क्या क्लेम करते हैं तो ये क्लेम करते हैं कि ये लाइट वेट फॉर्मूला है, राइस वाटर है एंड जो कि स्किन को स्मूथ करता है एंड काम करता है एंड जो नीसिनेमाइड है वो हाइपर पिगमेंटेशन को रिड्यूस करता है। एंड ये जो बोतल है वो हंड्रेड ग्राम की है एंड इसका जो प्राइस है वो है फाइव नाइन नाइन रुपीज़, यानी कि five hundred ninety nine rupees में है। तो आप इसके अलावा और भी सारे प्रोडक्ट्स हैं जो भी लगभग इसी रेंज में हैं अगर आप कोई भी हेयर मास्क लेते हैं। मैंने इसका उपटन फेस मास्क भी यूज़ किया हुआ है। तो अभी हम इसकी बात करते हैं। इसके जो की इंग्रेडिएंट्स हैं, इंग्रेडिएंट्स काफ़ी सारे दिए हुए हैं, आप देख रहे हैं कि ग्लाइकॉल है, एलोवेरा है, नीसिनेमाइड है, सोडियम एक्रिलेट्स है एंड क्रो, तो काफ़ी सारे हैं। तो इसके जो मेन की इंग्रेडिएंट्स हैं वो है राइस वाटर, जो कि जो स्किन होती है उसको हाइड्रेट रखता है। जो डिहाइड्रेशन हो जाता है हमारी स्किन में, स्किन काफ़ी ड्राई हो जाती है, उसे इम्प्रूव करता है। एंड साथ ही साथ जो ओवरनाइट हम लगाते हैं इसको, तो जो स्किन की एंटी एजिंग सेल्स होता है उनको डाउन करता है। तो एक तरीके से एक एंटी एजिंग मास्क की तरह ही वर्क करता है, जिससे कि जो स्किन है वो काफ़ी क्लियर हो जाती है। एंड नेक्स्ट जो है वो नीसिनेमाइड जो है वो बी थ्री विटामिन के साथ है, यानी कि नीसिनेमाइड एक तरीके से जो कि मतलब विटामिन थ्री की ही फॉर्म होती है एक टाइप की, जिसका स्मॉल अमाउंट बहुत ही ज़रूरी होता है बॉडी में बॉडी के फ़ंक्शंस के लिए मतलब बॉडी को स्टे मतलब हेल्दी रखने के लिए तो जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है स्किन के लिए। एंड इसके अलावा इसमें जो है वो एलोवेरा भी है। तो एलोवेरा तो वैसे भी स्किन में जो इरिटेशन होती है या फिर इचिंग होती है उसे इम्प्रूव करता है। एंड जो बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइजर माना जाता है स्किन के लिए, यानी कि स्किन को हाइड्रेट रखता है और जो स्किन है उसे ग्लास लुक देता है। तो ये दावा करते हैं कि ये स्किन को ग्लास लुक देते हैं एंड हाइपर पिगमेंटेशन को ये रोकता है। तो हाइपर पिगमेंटेशन को तो ये रोकता है आई एम श्योर क्योंकि मेरी जो स्किन है वो काफ़ी ऑयली है एंड मैं कुछ भी अपनी स्किन पे यूज़ नहीं कर पाती हूँ, वरना एक्ने प्रॉब्लम हो जाती है मुझे। तो जब मैंने ये यूज़ किया तो मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इवन क्योंकि मैं कुछ भी यूज़ नहीं कर पाती हूँ फेस पे कोई भी मॉइस्चराइज़र क्योंकि एक्ने प्रॉब्लम की वजह से तो मेरी स्किन काफ़ी ड्राई कभी कभी काफ़ी ड्राई हो जाती है विंटर्स में या इचिंग जैसा फील होता है तो इससे मुझे काफ़ी रिलीफ फील हो रिलीफ फील होता है। एंड लगाने पे बहुत ही कूलनेस या एक इतना अच्छा सा ठंडक सा लगता है तो वो फीलिंग आती है जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है इसीलिए ये। एंड डायरेक्शन दिया है कि जब आप इसे लगाएँ तो Mamaearth के फेस वॉश से आप इसे फेस को साफ करें। तो ज़रूरी नहीं कि आप Mamaearth का ही फेस वॉश यूज़ करें। आपके अगर सेंसिटिव स्किन है, आप जो भी डेली बेसिस पे आप जो फेस वॉश यूज़ करते हैं, बट ये जब भी आप फेस वॉश यूज़ करें paraben free and chemical free he face wash use करें। तो अपना फेस को अच्छे से क्लीन करने के बाद, ड्राई करने के बाद आप एक बहुत ही थोड़ा सा अमाउंट आपको लेना है एंड उसे अपनी फेस पे और नेक पे लगाना है एंड ओवरनाइट छोड़ देना है उसे। बहुत ज़्यादा लगाते लगाते रब नहीं करना है, वरना वो जैसे आप आ, राइस का वाटर लगाएँगे और उसके बाद वो थोड़ा गंदगी रगड़ते हैं तो वो कुछ स्किन निकलने लग जाती है, कुछ ऐसी ही फीलिंग आएगी। तो आपको बस लगा के छोड़ देना है। एंड उन्होंने इसके अलावा टिप्स भी दिए हैं कि आप अच्छे से अपनी स्किन को क्लीन करें ऑयल बेस्ड क्लीनर से एंड फॉर्म बेस्ड क्लीनर से एंड उसके बाद ओट्स, हनी, रोज़ वाटर जो भी कॉम्बिनेशन है उसे glass skin के लिए यूज़ करें एंड सनस्क्रीन लोशन ज़रूर लगाएँ। जी हाँ, सनस्क्रीन लोशन आपको ज़रूर लगाना है, लेकिन एक्ने प्रॉब्लम्स वाले तो नहीं लगा पाते हैं, जिनको एक्ने प्रॉब्लम होती है सनस्क्रीन नहीं लगा पाते। आप एक बार एलोवेरा यूज़ करके देखें, बट एलोवेरा भी हर किसी को यूज़ नहीं होता है। तो ये 18 इयर्स के अब मैन एंड वुमन दोनों ही यूज़ कर सकते हैं and all skin type friendly है। ये तो इनके रिव्यूज़ हो गए, बट मेरा जो पर्सनल रिव्यू है वो ये है कि आप आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये ऑल स्किन टाइप ही है एंड ये आपको कोई भी हार्म नहीं देगा। क्योंकि अगर मेरी सेंसिटिव स्किन है, मुझे ये काफ़ी सूट किया है, तो Most of the eighty ninety percent persons को ये सूट करेगा। तो एक बार आप यूज़ करके देखें। एंड स्किन uh, को uh, जब भी आप सो राइट में सोने जाते हैं तो अच्छे से क्लीन ज़रूर करें। आप मास्क लगाएँ या नहीं लगाएँ, लेकिन एक बार अच्छे से फेस वॉश कर रहे हैं या फिर किसी भी क्लीन क्लीजिंग मिल्क से अगर आपकी स्किन ड्राई है तो क्लीजिंग मिल्क से क्लीन करने के बाद रोज वाटर ज़रूर लगा के सोएँ। एंड Mamaearth के जो प्रोडक्ट्स मैं यूज़ कर चुकी हूँ उसमें एक अंडर आई क्रीम भी है जो भी काफ़ी अच्छी है। सो गाइज़ ये मेरी परचेस थी Mamaearth का rice sleeping face mask and onion hair oil and Mamaearth का ही onion shampoo. एंड गाइस जो भी आपके कमेंट्स हो वो मेरे को ज़रूर बताएँ, जो सुझाव हो वो प्लीज़ ज़रूर बताएँ। एंड uh, मैं अपने व्यूवर्स को बोलना चाहूँगी कि प्लीज़ आप ज़रूरी नहीं यही प्रोडक्ट्स यूज़ करें बट अपनी स्किन को नरिश करें अच्छे से, अपने हेयर को नरिशमेंट दें। ज़रूरी नहीं इसी ऑयल से दें, आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं ऑयल, लेकिन मेन जो चीज़ है वो है डेली बेसिस पे अपने हेयर केयर करना। एंड जब भी आप शैम्पू करने जाएं तो प्लीज़ उससे पहले आधे घंटे पहले, या आप नहीं भी लगा पाए हैं तो उससे पहले ज़रूर हेयर ऑयलिंग ज़रूर करें अपने हेयर्स पे, स्कैल्प पे, बिकॉज अगर आप डायरेक्ट शैम्पू यूज़ करते हैं तो उससे आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होगा, hair fall. एंड अगर अगर डायरेक्ट शैम्पू भी नहीं लगाना चाहिए, आप हल्का सा पानी लें, उसमें वाटर में थोड़ा सा शैम्पू डिजॉल्व करें, देन आप उसे यूज़ करें, या फिर थोड़ा सा अमाउंट में उसे रब करके ही यूज़ करें। डायरेक्ट कभी भी शैम्पू हेयर पे यूज़ ना करें। एंड शैम्पू करने से पहले अपने बालों में कुछ ना कुछ ज़रूर लगाएं, कभी दही, कभी हे ऑयलिंग करें हेयर ऑयल से। अगर आप अंडे से आपको प्रॉब्लम ना हो तो आप अंडा भी बालों में लगा सकते हैं। सो गाइज ये कुछ टिप्स थे एंड तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो तब तक के लिए आप मेरे वीडियो को देखिए, पसंद करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए। Bye bye guys, take care, मिलते हैं न्यू वीडियो में।